समस्कार मेरे चैनल में आपका स्वागत है आज मैं आप लोगों को शुक्रवार संतोसी माता का व्रत कथा सुनाओंगी बोलो जै संतोसी मैया शुक्रवार के दिन मा संतोसी का व्रत पूजन किया जाता है इस पूजन के दोरान माता की आर्ती पूजन तथा अन्त्वे माता की कथा सुनी जाती है संतोशी माता व्रत कथा, एक बुढ़िया थी उसके साथ बेटे थे, छे कमाने वाले थे जबकि एक निकमा था बुडिया छहों बेटों की रसोई बनाती भोजन कराती और उनसे जो कुछ जूठन बचती वह सातवे कुदे देती एक दिन वह पतनी से बोला देखो मेरी मा को मुझ पर कितना प्रेम है वह बोली क्यों नहीं सबका जूठा जो तुमको खिलाती है वह बोला ऐसा नहीं हो सकता मैं जब तक आखों से न देख लूँ मान नहीं सकता बहु हसकर बोली देख लोगे तब तो मानोगे कुछ दिन बाद तुहार आया घर में साथ प्रकार के भोजन और चुर्मे की लड्डू बने वह जाचने के लिए सिर दुखने का बहाना कर पतला वस्त्र सिर पर ओड़े रसोई घर में सो गया वह कपड़े में से देखता रहा छो भाई भोजन करने आये उसने देखा मान ने उनके लिए सुन्दर आसन बिच्छा नाना प्रकार की रसोई परोसी और आगरा करके उन्हें खिलाया वह देखता रहा छो भोजन करके उठे तब मान ने उनकी जूठी थालियों में से लड्डू के टुकड़े उठा कर एक लड्डू बनाया जूठन साफ कर बुढ़िया मान ने उसे फुकारा बेटा छो भाई भोजन कर गया अब तू ही बाकी है उठ तू कब खाएगा वह कहने लगा मा मुझे भोजन नहीं करना मैं अब परदेश जा रहा हूं माने कहा कल जाता हो तो आज जाला जा वह बोला हाँ आज ही जा रहा हूं यह कर वह घर से निकल गया सातवे बेटे का परदेश जान चलते समय पतने की याद आ गई वह गौशाला में कंडे थाप रही थी वहाँ जा कर बोला हम जावे परदेश आवेंगी कुछ काल तुम रहियो संतोस से धर्म आपनो पाल वह बोली जाओ पिया अनंद से हमारों सोच हटाए राम भरों से हम रहें इश्वर तुम्हे सहाए दो निशाने आपन देख दरू मैं धीर सुधिमत हमारी बिसारियों रखियों मन गंभीर वह बोला मेरे पास तो कुछ नहीं है या अंगुठी है सुले और अपनी कुछ निशाने मुझे दे वह बोली मेरे पास क्या है या गोबर भरा हाथ है या कहकर उसकी पीठ पर गोबर की हाथ की थाप मार दी वह चल दिया चलते चलते दूर देश पहुँचा परदेश में नौकरी करने लगा वहाँ एक सावकार की दुकान थी वहाँ जाकर कहने लगा भाई मुझे नौकरी पर रख लो सावकार को जरूरत थी बोला हाँ रह जा लड़की में पूछा तनख्वा क्या दोगे सावकार ने कहा काम देख कर दाम मिलेंगे सावकार की नौकरी मिली वह सुबह साथ बज़े से दस बज़े तक नौकरी करने लगा कुछ दिनों में दुकान का सारा लेंदेन हिसाब किताब ग्राहकों को माल बेचना सारा काम करने लगा सावकार के साथ आठ नौकर थे वे सब चक्कर खाने लगे यह तो बहुत होशियार बन गया सेठ ने भी काम देखा और तीन महीने में ही उसे आधे मुनाफे का हिसेदार बना लिया वह कुछ वर्ष में ही नामी सेठ बन गया और मालिक सारा कारोबार उस पर छोड़ कर चला गया इधर उसकी पतनी को साथ ससुर दुख देने लगे सारी ग्रिहस्ती का काम करा के उसे लकड़ी लेने जंगल में भेजते इस बीच घर के आटे से जो भूसी निकलती उसकी रोटी बना कर रख दी जाती और फूटे नारियल की नारेली में पानी एक दिन वह लकड़ी लेने जा रही थी रास्ते में बहुत से स्त्रियां संतोशी माता कवरत करती दिखाई दी वह वहाँ खड़ी होकर कथा सुनने लगी और पूछा बैनो तुम किस दिरता कवरत कर रही हो और उसके करने से क्या फ़ल मिलता है यदे तुम इस वरत का विधान मुझे समझा कर कहोगे तो मैं तुम्हारा बड़ा एहसान मानूगी तब उनमें से एक स्त्रियां बोली सुनो यह संतोशी माता कवरत है इसकी करने से निर्धनता दरिदरता का नाश होता है और जो कुछ मन में काम ना हो सब संतोशी माता के कृपा से पूरी होती है तब उससे उसके व्रत की विधी पूची वह भक्तिने इस्त्रि बोली सवा आने का गुर्चा ना लेना इच्छा हो तो सवा पांच आने का लेना या सवा रुपय का भी सहूलियत के अनुसार लेना बिना परिशाने और स्रधाव प्रेम से जितना भी बन पड़े सवाया लेना प्रतेक शुक्रवार को निरहार रहकर कथा सुनना इसके बीच क्रम तूटे नहीं लगतार नियम पालन करना सुनने वाला कोई न मिले तो घी का दीपक जला उसके आगे या जल की पात्र को सामने रख कर कथा कहना जब कारे सिध नहों नियम का पालन करना और कारे सिध हो जाने पर व्रत का उद्यापन करना किसी के ग्रह खोटे भी हो तो भी मातावर्ष भर में कारे सिध करती है फल सी धोने पर उद्यापन करना चाहिए बीच में नहीं उद्यापन में अड़ाई से राटे का खाजा तता इसी परिमार से खीर तता चने का साग करना आठ लड़कों को भोजन कराना जहां तक मिले देवर जेट भाई बंधू के हो ना मिले तो रिस्तेदारों और पास पड क्षिडा देन माता का नियम पूरा करना उस दिन घर में खटाई ना खाना या सुन बुढ़िया के लड़के की बहुच चल दी रास्ते में लकडी के बोज को बेच दिया और उन पैसों से गुड़ चनाले माता कवरत की तयारी कर आगे चली और सामने मंदिर देखकर करने लगी मा मैं नेपट अग्याने हूं व्रत के कुछ भी नियम नहीं जानती मैं दुखी हूं हे माता जगत जनने मेरा दुख दूर कर मैं तेरी शरण में हूं माता को दया आई एक शुक्रवार बीता की दुसरे को उसके पती का पत्र आया और तीसरे शुक्रवार को उस अने लगा अब तो काकी की खातिर बढ़ेगी बिचारी सरलता से कहती भाईया कागा जावे रुपया आवे हम सब के लिए अच्छा है ऐसा कहकर आखों में आशु भर कर संतोशी माता की मंदिर में आम मातेश्वरी के चड़ों में गिर कर रोने लगी मा मैंने तुम से पैसा क माइगा है मुझे पैसे से क्या का मुझे तो एपने सुहाग से काम है मैं तो अपने स्वामी के दर्शन मांगती हूँ तब मता ने प्रसन नहोंकर कहा जा बेटी तेरा स्वामी आएगा यह सुनकर खुसी से बाउली होकर घर में चाह काम करने लगी अब संतोशी मावीचार करने लगी इस भोली पुत्री को मैंने कह तो दिया कि तेरा पती आएगा लेकिन कैसे वह तो इसे स्वपन में भी याद नहीं करता उसे याद दिलाने को मुझे ही जाना पड़ेगा इस तरह माता जी उस बुड़िया के बेटे के पास जा स्वपन में प्रगठ हो कहने लगी स तेरे घर बार कुछ है की नहीं वह बोला मेरे पास सब कुछ है मांबाप है बहु है क्या कमी है मां बोली भोले पुत्र तेरी बहु घोर कश्ट उठा रही है तेरे माबाप उसे परिशाने दे रहे हैं वह तेरे लिए तरस रही है तो उसकी सुध ले वह बोला हाँ माता जी यह तो मालूम है परन तु जाओं तो कैसे परदेश की बात है लेन देन का कोई हिसाब नहीं कोई जाने का रास्ता नहीं आता कैसे चला जाओं मा कहने लगी मेरी बात मान सवेरे नहा धोकर संतोशी माता का नाम ले घी का दिपक जला धंडवत कर दुकान पर जा बैठ देखते देखते सारा लिन देन चुक जाएगा जमा का माल बिक जाएगा साज होते होते धन का भारी धेर लग जाएगा अब बुड़े की बात मान कर वा नहां धोकर संतोशी माता को दंडवत कर गी का दिपक जला दुकान पर जा बैठा ठोड़ी देर में देने वाले रुपए लाने लगे लेने वाले हिसाब लेने लगे कोठे में भरे समान के खरीदार नगत दाम दे सौधा करने लगे शाम तक धन का भारी धिर लग गया मन में माता का नाम ले चमतकार देख प्रसन्य हो घर ले जाने के वास्ते गहना कपड़ा समान खरिदने लगा यहां काम से निपट तुरंत घर को रवाना हुआ उदर उसकी पतनी जंगल में लकड़ी लेने जाती लटते वक्त माता जी के मंदिर में विश्राम करती वह तो उसकी प्रति दिन रुकनी का जो अस्थान ठहरा धूल उड़ती देख वह माता से पुछती है माता यह कैसी धूल उड़ई है माता कहती है हे पुत्री तेरा पती आ रहा है अब तु ऐसा कर लकड़ियों के तीन बोज बना ले एक नदी के किनारे रख और दूसरा मेरे मंदिर पर वा तीसरा अपने सिर पर तेरे पती को लकड़ियों का गठर देख मुव पैदा होगा वह यहां रुकेगा नाश्ता पाने खा कर मां से मिलने जाएगा तब तु लकड़ियों का भोज उठा कर जाना और चौक में गठर टाल कर जोर से आवाज देना लो सासू जी लकड़ियां का गठर लो भोसी की रोटी दो नारियल के खेपड़े में पानी दो आज मिहमान कौन आया है माता जी से बहुत अच्छा कह कर वह प्रसंद मन से लकड़ियों की तीन गठर बनाई एक नदी के किनारे पर और एक माता जी के मंदिर पर रखा इतने में मुसाफिरा पहुचा सूखी लकड़ी देख उसकी इच्छा उत्पन हुई कि हम यही पर विश्राम करे और भोजन बना कर खा पी कर गाउं जाएं इसी तरह रुख कर भोजन बना विश्राम करके गाउं को गया सबसे प्रेम से मिला उसी समय सिर पर लकड़ी का गठर लियेवा उतावली सी आती है लकड़ीों का भारी बोज आंगन में डाल कर जोर से तीन आवाज देती है लो सासू जी लकड़ीों का गठर लो भोसी की रोटी दो आज में मान कौन आया है या सुनकर उसकी सास बाहर आकर अपने दिये हुए कष्टों को भुलाने ही तु कहती है बहु ऐसा क्यों कहती है तेरा मालिक ही तो आया है आ बैठ मीठा भात खा भोजन कर कपड़े गहने पहन उसकी आवाज सुन उसका पती बाहर आता है अंगुठी देख ब्याकुल हो जाता है मा से पुछता है मा यह कौन है मा बोली बेटा या तेरी बहु है जब से तु गया है तब से सारे गाउं में भटकती फिरती है घर का काम काज कुछ नहीं करती चार पहर आकर खा जाती है वह बोला ठीक है मा मैंने इसे भी देखा और तुमें भी अब दूसरे घर की चाबी दो उसमें रहूँगा मा बोली ठीक है जैसी तेरी मर्जी तब वा दूसरे मकान की तिसरी मंजील का कमरा खोल सारा समान जमाया एक दिन में राजा के महल जैसा ठाट बट बन गया अब क्या था बहु सुख भोगने लगी इतने में शुकरवार आया शुकरवार वरत के उद्यापन में हुई भूल किया खटाई का इस्तिमाल उसने पती से कहा मुझे संतोशी माता की वरत का उद्यापन करना है पती बोला खुशी से कर लोवा उद्यापन की तयारी करने लगी जिठानी के लड़कों को भोजन के लिए कहने लगी उन्होंने मंजूर किया परन्तु पीछे से जिठानी ने अपने बच्चों को सिखाया देखो भोजन की समय खटाई मांगना जिससे उसका उद्यापन पूरा ना हो लड़के खाने आये खीर खाना पेट भर खाया परन्तु बाद में खाते ही कहने लगे हमें खटाई दो खीर खाना हमको नहीं भाता देखकर अरूची होती है वह कहने लगी भाई खटाई किसी को नहीं दी जाएगी या संतोशी माता का प्रसाद है लड़के उठ खड़े हुए बोले पैसा लाओ भोली बहु कुछ जानती नहीं थी उन्हें पैसे दे दिये लड़के उसी समय हट करके इमली खटाई ले खाने लगे या देखकर बहु पर माता जी ने कोप किया राजा की दूत उसके पती को पकड़ कर ले गए जेट जिठानी मन माने वचन कहने लगे लूट लूट कर धनी खटा कर लाया है अब सब मालूम पढ़ जाएगा जब जेल की मार खाएगा बहु से यह सहन नहीं हुआ रोती हुई माता जी के मंदिर गई कहने लगी है माता तुमने क्या किया हसा कर अब भक्तों को रूलाने लगी माता बोली बेटी तुने उद्यापन करकी मेरा व्रत भंग किया है वह कहने लगी माता मैंने कुछ अपराद किया है मैंने तो भूल से लड़कों को पैसे दे दिये थे मुझे छमा करू मैं फिर तुम्हारा उद्यापन करूंगी मा बोली अब भूल मत करना वह कहती है अब भूल नहीं होगी अब बतलाओ वे कैसे आवेंगे मा बोली जा पुतरी तेरा पती तुझे रास्ते में आता मिलेगा वह निकली रा में पती आता मिला वह पूछी कहां गये थे वह कहने लगा इतना धन जो कमाया है उसका टैक्स राजा ने मांगा था वह भरने गया था वह प्रसन हो बोली भला हुआ अब घर को चलो कुछ दिन बात शुक्रवार आया वह बोली मुझे फिर माता का उद्यापन करना है पती निकाहा करो बहु फिर जेट के लड़कों को भोजन को कहने गई जेठानी ने एक दो बाते सुनाई और सब लड़कों को सिखाने लगी तुम सब लोग पहले ही खटाई मांगना लड़के भोज अजन कराने लगि या था शक्ती दख्चळा की जगह एक-एक फल उनहें दिया संतोषी माता प्रसण हो इं Universal lady कि क्रिपा होते ही नवमे MD में उसकी चंद्रमा की समान सुंदर पुद्र पुद्र को पापे हो प्रति दिन माता-जी के मंदिर को जाने लगी आयाँ कीकर्व ड बनाया गुडचने से सना मुख उपर सुन्द के समान होट उस पर मक्यां भिन भिन कर रही थी देली पर पैर रखते ही उसकी सास चिलाई देखो रहे कौन चुड़ेल डाकिन चली आ रही है लड़को इसे भगाओ नहीं तो किसी को खा जाएगी लड़के भगाने लगे चिला खर्खिड की बंद करने लगे बहु रोशनदान में से देख रही थी प्रसनता से पगली बंद चिलाने लगी आज मेरी माता जी मेरे घर आई है वह बच्चे को दूद पीने से हटाती है इतने में सास का क्रोध फट गया वह बोली क्या उतावली हुई है बच्चे को पटक दिया इतने में मा की प्रताप से लड़के ही लड़के नजर आने लगे वह बोली मा मैं जिसका वरत करती हूँ या संतोशी माता है सबने माता जी के चरण पकड़ लिये और विंती कर कहने लगे है माता हम मुर्ख हैं अज्यानी है तुम्हारे वरत की विधी हम नहीं जानत वरत भंग कर हमने बड़ा अपराद किया है जग माता आप हमारा अपराद छमा करो इस प्रकार माता प्रसन हुई बहू को प्रसन हो जैसा फल दिया वैसे माता सब को दे जो पढ़े उसका मनोरत पूर हो जो सुने उसका भी मनोरत पूरा हो बोलो संतोशी माता की जय अगर आपको मेरी यह कता अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें और कमेंट मुझे संतोसी माता जरूर लिखें